जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री हरिदास। और जैसा कि चलिए मैंने ना लीला शुरू कर दे रही हूँ। और ये लीला है वो जो मैंने आपको बताया था ता मनसा देवी मैया जो गन्ना हाथ में लिए हुए उसका कर मांगने के लिए उन्होंने जो स्वप्न दिया, उसी आधार पर हम मनसा देवी चंडीगढ़ के लिए निकल पड़े। मैंने आप सबके लिए एक शॉर्ट वीडियो डाला था। अब ये आगे की लीला मैं आपको बता रही हूँ। और इसी प्रकार हम पहुँच जाते हैं चंडीगढ़ और हम रात में ही चंडीगढ़ पहुँचते हैं और उस वक्त बज रहे थे आठ के करीब बज रहे थे। और आठ बजे जब हमने देखा कि अब वहाँ पे हम ज़्यादा कुछ तो जान नहीं रहे थे और ना ही हमें पता था और मुझे सच कहूँ तो तब मैं बहुत छोटी रहा करती थी तो मुझे कुछ भी याद नहीं था मंदिर के सिवा। तो वहाँ पे जब हम पंचकुला पहुँचे तो पंचकुला में हम सोच रहे थे यहाँ कहीं कुछ ठहरने के लिए कोई स्थान मिल जाए, लेकिन हमारी गाड़ी तो रुकने का नाम ही नहीं लग रही, ले रही थी और आत्मा ऐसे बोल रही थी जैसे मैया सीधा मंदिर में ही घुसा देगी। और यकीन मानिए बिल्कुल वैसा ही हुआ। हमारी गाड़ी सीधी मंदिर मंदिर परिसर में जाके रुकी। अब देखकर बहुत अच्छा लग रहा था। आगे आप देखेंगे, लेकिन मैं लीला पहले ही बता दे रही हूँ क्योंकि दो लीलाएँ हैं, मैं दोनों को इसी में ज्वाइन करके आपको बता रही हूँ। हम वहाँ पहुँच जाते हैं और वहाँ पहुँच कर हम जो है सारा श्रृंगार, मैया की सारी चुनरी और उनका पूरा श्रृंगार, नारियल, जो जो लगता है वो सब हम खरीद लेते हैं। और ख़रीद के अब रात को ही अब मैया ने बुलाया तो बिना दर्शन के तो हम जाएँगे नहीं। अब आठ और मैया का जो दरबार है वो साढ़े नौ बजे तक खुलता है। तो हमने सोचा क्यों ना अब एक चुनरी रात में ही मैया को उड़ा देते हैं और इसी भाव से हमने एक चुनरी रात के लिए रख ली और बाकी चुनरियाँ और श्रृंगार हमने सुबह मैया को अर्पण किया। तो जब मैं जा रही थी, जिस वक्त मैं सीढ़ियाँ चढ़ रही थी, मैं बहुत ज़्यादा भावुक थी। इतनी भावुक थी कि आ, मुझे मतलब मैं सच बता रही हूँ, मतलब कोई वीडियो बनाने की भी इच्छा नहीं हो रही थी। बहुत तेज़ रोना और अश्रु थे आँखों में और ऐसे लग रहा था कि एक दस वर्ष की बच्ची थी और आज वो तीस वर्षों के बाद उन्हीं सीढ़ियों को चढ़ रही है। और आत्मा की और उस भाव को बता पाना थोड़ा अब भी टफ है क्योंकि मैं ज़्यादा बताऊंगी तो मेरा फिर रोना स्टार्ट हो जाएगा और ये वीडियो नहीं बन पाएगा, इसलिए मैं डायरेक्ट बहुत शॉर्ट में आपको बता रही हूँ। उसके बाद हम चढ़ते हुए मैया के पास गए, क्योंकि मैं वहाँ रो रही थी तो पंडित जी ने कहा बेटा आप साइड हो जाओ, और तो मैं साइड हो गई थी। बाबा ने मुझे मैया की चुनरी उड़ाई और साथ में ही एक सिक्का खजाना भी उन्होंने मुझे दो सिक्के खजाने भी मैया के दिए। मैंने उनको भी ये लीला बताई तो उन्होंने कहा कि बहुत बड़ी कृपा है आप लोगों पर। ये बोलते हुए हम आगे बढ़ गए और मैया के पूर्ण दर्शन करने के बाद पूरी तरह हम वापस आए। हमने एक आदित्य होटल है वहीं पंचकुला में पास में, हमने वहाँ पर स्टे किया।
जब हमने वहाँ पर स्टे किया तो मुझे तो देखिए नए स्थान पर नींद आती नहीं है, आपको बताऊँ। वहाँ के जो भी बिस्तर होते हैं तो हमारा अपना ही एक कंबल था, ब्लैंकेट था, उसी को लेकर मैं थोड़ी देर के लिए मुश्किल से सोई थी। अब हुआ ये था कि जिस वक्त मैं मनसा देवी मैया के दर्शन कर रही थी, मेरे मन में भाव था और मैंने मैया को कहा मन ही मन में, मैया तुझे बता ना क्या कर चाहिए, ये चुनरी, ये श्रृंगार, ये तो एक अलग चीज़ है, बता तुझे क्या चाहिए। लेकिन मेरा भाव उनकी पूर्ण नथ पर जा रहा था और ये सब मेरे अंदर चल रहा था, ठीक है। और ये भाव लेकर हम लोग होटल पहुंच गए। सुबह चार बजे दूसरे दिन, नेक्स्ट डे चार बजे हम लोग रात को स्टे किया और चार बजे आ, सोना उठती है और फटाक से वो कहती है कि दिव्या मैया आई थी। सामने का जो दरवाज़ा था दीवार का, वो दीवार फटी और उस दीवार से माँ का बहुत सुंदर स्वरूप स्वरूप था, जिसमें से मैया ने कहा, सोना कहती है मैया कहाँ है तू, मैया कहाँ है तू। मैया फिर से लाल जोड़े में, और मैया बोली यही हूँ बाबू, ये शब्द मैया ने बोला। लेकिन अब जब मैया ये शब्द बोली तो मैया की जो नथ थी, नथ के जो रोने थे वो हिल रहे थे, यानी कि सेविका को जो पूरा ध्यान था वो किस पर था, मैया की नथ पर था, और मैया नथ ही हिला रही थी। और जब उसने ये स्वप्न मुझे बताया तो मैं समझ गई कि मैया को सच में सोने की नथ ही चाहिए। अब ये सोचकर हम सुबह आठ बजे तैयार हो गए, लेकिन हमने पता किया तो ज्वेलर जो हैं दस ग्यारह बजे से पहले नहीं खुल सकते थे। हम पुनः लेट गए और फिर उसके बाद हम तैयार हुए। अब क्योंकि वीडियो देखकर काफ़ी सारे भक्त भी शायद यहाँ मतलब मंदिर परिसर में हमारा इंतज़ार कर रहे थे, जिन्होंने ये लीला सुनी थी। अब हम वहाँ से सीधे पंचकुला में तो हमें कोई ज्वेलर नहीं मिला, वहीं सामने मनी माजरा था। हमें बताया किसी ने कि यहाँ मनी माजरा में ज्वेलर्स की दुकान है। साढ़े दस पौने ग्यारह बजे हम मनी माजरा पहुँचे और वहाँ से हमने मैया के लिए नथ ली। और जब वो नथ ली तो यकीन मानिए वही रोने जैसी ही नथ हमने ली जैसी मैया ने स्वप्न में दिखाई थी। और वो नथ हमने वहाँ से लेकर मैया को दूसरे दिन हमने अर्पण की। अब आपको मैं बता दूं कि जब हमने वो मैया को अर्पण की और उस समय बहुत सारे भक्त भी वहाँ आ गए थे। उनमें से अब मैं आपको बताऊं, मेरे साथ जो सखी गई थी उनको भी दीक्षा चाहिए थी, तो लाला की कृपा से कुछ दीक्षा मतलब दीक्षाएं भी वहाँ पर पूर्ण हुई और मैया के ही दरबार में। तो इस प्रकार ये यहाँ की लीला रही। अब मैं इसी में आपको जोड़ देती हूँ शिमला की लीला, क्योंकि बहुत ज़्यादा आगे हो जाए, क्योंकि मैं तो उस वक्त इतनी भावुक थी कि मैं इतनी थकी हुई थी कि मैं बता नहीं सकती कि मेरी कंडीशन कैसी थी। ठीक है, यहाँ पर ये माता के आप दर्शन कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ अभी, और आप अब उसको साक्षात देख भी पाएंगे। कुछ शॉर्ट्स जो है वहाँ पे सोना ने ले लिए होंगे वहाँ पे। मैं तो साथ में, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा भावुक थी तो उसको बोल पाना मेरे लिए टफ है। चलिए, ये तो लीला यहाँ पे संपन्न करवाई प्रभु ने।
बहुत सारा प्यारे प्यारे भक्तों से मिलवाया। उनका इतना सारा प्रेम और इतना सारा मतलब बहुत सारी चीज़ें थी, बहुत अनंत प्रेम उनसे मिला। प्रभु के लिए बहुत सारी सुंदर सुंदर चीज़ें जो है प्रभु को अर्पण हुई। तो ये सारी चीज़ें, यही है वो खजानी सिक्के जो मुझे पंडित जी ने दिए थे वहाँ पे। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें, ये लीला यहाँ कंप्लीट हुई। अब हम जो सेकंड डे था, जिस दिन यहाँ पे हमने दर्शन किए, साढ़े तीन बजे करीब हम यहाँ से निकले। जब हम निकले तो पेट्रोल पंप के उधर पता चला कि आज आ, कुछ हड़ताल है, जिसके कारण जो है आ, मतलब हमारी जो गाड़ी है उसमें इतना पेट्रोल मतलब कम है। लेकिन वहीं से सौ किलोमीटर की दूरी पर शिमला थी, मतलब शिमला है। तो तभी ड्राइवर भैया बोले, दीदी ऐसा करो कि यहाँ से सौ किलोमीटर शिमला है तो क्या आप चलना चाहेंगे? तो मैंने भी सोचा यार मैं भी जीवन में कभी गई नहीं हूँ, चलो ऐसा करते हैं शिमला की तरफ चलते हैं, ज़रूर ज़रूर कोई बात होगी तभी तो भैया के मुंह से ये निकलवाया। और इसी बात को हम तीनों ने स्वीकार करते हुए हम शिमला की ओर चल दिए। अब हम शिमला पहुंच चुके हैं। शिमला हमने ठहरने के लिए बहुत सुंदर सा रूम भी प्रभु ने हमें प्रोवाइड करवाया, हम वहाँ पर रुके। अब ना रात भर मुझे नींद नहीं है, मैं उन सखी से रात भर बात करती रही, मैं और वो, हम दो बजे तक बात कर रहे थे और मैं ये कह रही थी कि मुझे नींद नहीं आ रही है, पर मैं एक बात नहीं समझ पा रही हूँ, आज तक तो प्रभु ने कभी हमको ऐसे घूमने के लिए कभी भेजा नहीं, आज प्रभु ने कैसे हमको शिमला भेज दिया, क्या हम कुफरी घूमने आए हैं? मैं यही सोच रही थी। तो वो बोली कि हाँ दीदी कुफरी भेज दिया होगा, भगवान भी कह रहे होंगे कि बहुत दिन हो गए सेवा करते करते, जाओ बर्फ़ में जो है कुफरी जाओ और इधर घूम के आओ। मैंने कहा मेरी आत्मा नहीं मान रही है, ऐसा हो नहीं सकता, और मेरा मन भी नहीं लग रहा है और मुझे नींद भी नहीं आ रही है। और यही बात मैं उन सखी से रात भर करती रही। तो मैंने उनसे एक बात ज़रूर कही कि अगर यहाँ पर मा किसी का मतलब तब तक सोना सो गई है, सोना बहुत जल्दी सो गई थी, थकी हुई थी वो सो गई थी, हम दोनों ही अलग बैठकर बात कर रहे थे। और मैंने उस वक्त ये बोला कि यकीन मानो यहाँ पर ऐसे ही प्रभु नहीं भेज सकते, ज़रूर कोई गुप्त बात है, हंड्रेड परसेंट कुछ है। मैं यही बात उनसे बोल रही थी। और ये बोलते बोलते दो बजे करीब हम लोग लेटे। आप विश्वास नहीं करेंगे कि जो हुआ, एग्जैक्ट फोर ओ क्लॉक मेरी नींद खुली। एग्जैक्ट फोर ओ क्लॉक हम तीनों जग गए, मैं, सोना और साथ में जो सखी थी वो, हम तीनों जग गए। और जगने के बाद जल्दी से सेविका ने लीला बताई, और लीला क्या थी वो इस प्रकार थी, आप सुनिए। लीला ये है कि तीन माताएं हैं जिन्होंने एक ने ब्लैक कलर के वस्त्र पहने हैं, एक मैया ने लाल रंग का श्रृंगार धारण किया है, पर तीसरी मैया दिख नहीं रही है। जो बीच में मैया है वो मुस्कुरा रही हैं और वो कह रही हैं आजा आ मेरे पास आ। सेविका को लगता है ये मनसा देवी मैया है और वो कहती है, मैया तू भेष बदल के फिर आ गई ना, अब हम नहीं आएंगे चंडीगढ़, हम यहाँ पर कुफरी घूमने आए हैं, अब हम नहीं आएंगे। मैया मुस्कुराई। तो काले रंग के जो वस्त्र धारण किए मैया थी वो आगे की तरफ आती है और वो कहती है, मतलब आंखें झपकाती है कि आ जाओ। इतना स्वप्न देखकर उसकी, मतलब ये स्वप्न यही समाप्त होकर दूसरा स्वप्न स्टार्ट हो जाता है। दूसरा स्वप्न क्या है कि वहाँ पर सेविका देखती है कि उसके हाथ में एक रज़ाई और कंबल है, साथ में मैं हूँ और वो जो मेरे साथ सखी हैं वो हैं, हम तीनों हैं और हम तीनों जो हैं जा रहे हैं नीचे की तरफ, एकदम तल में चले जा रहे हैं। और तल में क्या देखते हैं कि वहाँ पर एक बावड़ी है, मीन्स एक कुआँ है और उस कुएँ में पानी चल रहा है, ठीक है। और उस पानी में सामने से एक तस्वीर निकलती है चांदी की, उस तस्वीर में भगवान शिव हैं और साथ में ही उनके हाथ जोड़े हुए हनुमान जी की तस्वीर है एक, जिसमें हनुमान जी ऐसे हाथ जोड़ के खड़े हुए हैं। उस बावड़ी से लगातार जल निकल रहा है लेकिन वो एक तरफ सूखी है। तो सेविका कहती है कि यहीं पे आजा दिव्या, यहीं पर सोएंगे। तो अंदर की तरफ से एक आवाज़ आती है और ये बातें एक संत बता रहा है और संत जो है चिल्लाता है, हे जब देखो तब सोती है, भाग यहाँ से, पता नहीं यहाँ पर ध्यान होता है। और ये बात बोलकर सेविका डर जाती है और वो कहती है चल दिव्या, यहाँ पर भी हमको सोने का स्थान नहीं मिलेगा। और ये चीज़ करते हुए वो वहाँ से निकल जाती है। ये स्वप्न सुबह चार बजे हम सभी सुनते हैं। यह स्वप्न सुनकर मुझे समझते, मुझे नहीं पता कि ये सब चीज़ें कैसे होती है। मेरे को अचानक से लगा कि कोई तो चीज़ है जो प्रभु यहाँ बता रहे, ज़रूर ये कोई देवी है यहाँ पर और यहाँ पर ज़रूर कोई शिव बावड़ी है। ये मेरे मुख से निकला और ये चीज़ करके तभी तक हमने वेटर को बोला, अब सुबह का पाँच बज रहे थे, अब वेटर भी नहीं आए। सामने जो है मैंने पर्दा खोल दिया, सामने सुंदर सुंदर जो है पर्वत दिख रहे थे, पहाड़ दिख रहे थे और उनको देखते हुए मैं निहार रही थी। और मैंने देखा कि वहाँ पर सामने जो है आ, मतलब कुछ दिख रहा था और मैं कह रही थी ज़रूर ये कोई दैवीय स्थान है। आप यकीन मानिए सुबह में जो वेटर वहाँ पर आए, मैंने उनसे कहा क्या यहाँ कोई देवी मंदिर है, कोई शिव बावड़ी है? बोले शिव बावड़ी का तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ यहाँ जो सामने आप देख रही हैं खिड़की से, ये जो सामने है ये तारा देवी मैया का दरबार है, ये बहुत सिद्ध है और ये सिद्ध पीठों में से एक है। मैंने कहा हे भगवान, मतलब हमको ना ये मतलब समझते देर नहीं हुई कि वो हंसने वाली मनसा देवी मैया नहीं, तारा देवी मैया है। और हम तुरंत जो है अपनी गाड़ी निकलवा के हम लोग उस ओर बढ़ लिए। अब हम जब उस ओर बढ़ रहे थे तो रास्ते से ही हमने कुछ गरम शॉल वहाँ से ख़रीदी, चुनरी खरीदी और श्रृंगार ख़रीदा। ये खरीदते हुए कुछ हमने नीचे ही खरीद लिया था, बाकी हमने ऊपर, क्योंकि 7200 किलोमीटर फीट की मतलब काफ़ी मतलब 2000 कितना बहत्तर सौ फीट ऊंचाई पर मैया का दरबार है, जहाँ सिर्फ आसमान आसमान था। हम तारा देवी मैया के दरबार पहुँच चुके हैं। और ये लीला मैंने जाकर वहाँ उन पंडित जी को बताई। मैंने उनसे पूछा क्या यहाँ पर कोई शिव बावड़ी है क्या? तब उन्होंने बताया हाँ, प्राचीन मंदिर है शिव बावड़ी, वहाँ पर बाबा ध्यान किया करते थे। और ये चीज़ सुनकर वो खुद शॉक्ड थे और उन्होंने कहा कि माँ भगवती की आप पर बहुत बड़ी कृपा है और जब शक्ति उजागर होने लगती है, इसी प्रकार मैया शक्तिपीठों पर बुलाने लगती हैं। मतलब उन्होंने अपनी तरफ से बहुत सारी बातें बताई। उनकी बातों को सुनने के बाद हम आगे की ओर बढ़ गए और आगे बढ़ते हुए हमने जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो मैं आपको क्या बताऊँ, इससे नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे। लीला मैंने इसी वीडियो में बता दी है ताकि उसको बताने में मुझे आसानी रहे। ये तीन लीलाएं हुई। अब जब हम शिव बावड़ी की तरफ जाएंगे वो आपको देखने को मिलेगी और उसको आप देखोगे कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ है और क्यों प्रभु ने हमको उस शिव बावड़ी में बुलाया, तो वो आपको मिलेगा इससे नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये सभी भक्तगण आए थे चंडीगढ़ में। इन सब ने बहुत प्रेम स्नेह दिया, मैं आपको बता नहीं सकती, अनंत प्रेम और बहुत बहुत सारा प्यार। तो ये सब प्रभु की कृपा से हो रहा है और हर भक्त में कृष्ण ही है। बस हमारे कर्म कृष्ण जैसे हो जाने चाहिए, हमारे भाव कृष्ण जैसे हो जाने चाहिए। चारों तरफ हमें अच्छाई की तरफ देखना चाहिए। हाँ, अनंत लोग इन भक्तों का या अनंत भक्ति का जो है गलत गलत इस्तेमाल होता है, उससे बचने के लिए भी ज्ञान की आवश्यकता होती है और ज्ञान के लिए हमें भक्ति से शुरुआत होने करनी पड़ती है। जब हमारी भक्ति बहुत आगे बढ़ने लगती है तो ज्ञान स्वयं आने लगता है। और ये चीज़ करते हुए अब हम आगे की तरफ बढ़ रहे थे, तो यहाँ तक आप ये लीला पूरी देख चुके हैं। तो मैं ये वीडियो यहीं पे समाप्त करूँगी। और यहाँ से आप जो है ये प्यारे से बच्चे प्रियम को देख रहे हैं। ये प्यारी भक्त का प्यारा सा बेटा है, बहुत नटखट है लेकिन बहुत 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 प्यारा बच्चा है। इससे जो है सोना बहुत मतलब आनंद ले रही थी और हमारे लिए तो ये हमारा गोलू ही है। <laughs> हम जो है उसको बहुत सारी बातों को लेकर जो है उसे बोल रहे थे। बहुत बहुत प्यारे भक्त जो हैं हमें मिले थे। उसके बाद हम ये प्यारी प्यारी भक्त से जो है मिले, बहुत प्यार, बहुत प्रेम, बहुत प्यारी भक्ति मैं कहूँगी। और जब हमारी भक्ति का असर जो है बढ़ने लगता है और हम अपने जीवन की कठिनाइयों को भूलकर हम ये सोचने लगते हैं कि जीवन में सबसे अधिक जो महत्व है वो आज में है, तब हमारे जीवन की कितनी ही बड़ी कठिनाइयाँ हों हम उसे बहुत इजीली पार कर लेते हैं। ऐसा ही इन सब भक्तों से मिलने के बाद जो है मैं आप सबको बता पा रही हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं जीवन में सबके परेशानियाँ हैं, बहुत सारे कष्ट हैं, बहुत सारा जीवन में उतार चढ़ाव है, लेकिन जीवन वही है जिसे हम प्रभु को समर्पित करते हैं। और समर्पित करने के लिए हमें संन्यास की आवश्यकता नहीं होती, हमें ज़रूरत होती है स्वयं के विचारों को बदलने की, स्वयं के अंदर बैठे हुए शैतान को ख़त्म करने की। और शैतान का रूप क्या है? क्रोध, लालच, अत्यधिक स्वार्थ और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनको शायद आप स्वयं भी समझते हैं। और ये मेरी प्यारी मनसा देवी मैया आप सबके लिए।